तो जेहरे आखो देश कोरोना सामें एक जूट थे लड़ी रहों शे तेरे केटलाक लोको आ लड़त ने नबड़ी पाड़ी गहां शे आवाज लोको ने फिल्म अभिनिता सलमान खाने आड़े हाथ लिदा शे पोतारा संदेश मां डॉक्टर्ज और नर्स पर हुमलो करता लोकों नी जाठाक नी कारता ते आवने कहूं शे के मात्यक एतलाक लोकों ने कारणे भारत ने एक मोटू नुकसान भूगवानो वारो आवे हो शे ते आवने आवा लोकों ने जौकर साथे सरखावे हाता यह कमार है डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए नर्स आपकी जान बचाने के लिए और आपने उनके पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वाह वो हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां किस और भाग रहे हो जिंदकी के और भाग रहे हैं मौत के और भाग रहे हो अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिवार्ट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे दिखो मैं उनकी बाग समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उनहें मैं सलाम करता हूँ क्यूँके वो भी ये जानते है कि परीवार गुजर जाने से बेटर है कि ये बिना खाए पिए ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लगड़ा है कि वाकिए में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये विमारी पहली जा रही है अगर आपके अक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के रियाक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके अक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करुणा वायरिस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खतम हो लिया लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े दाकत वरवाब बड़े भाद वरवाब कि इतने भाद वर इतने ताकत वरवाब कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उनकी अर्थी उठाओगे इतना जिगर है आपने क्यों आप यम्राज और मलकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इननिल्ला है और राम नाम सकते है और ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं जिसके भी दो ही है एक पहलू ये है कि हम सब रहें दूसरा पहलू ये है